Student, good morning dear student. Dear student, आप सभी को मैं UPmetro LUCKNOW METRO की जो वैकेंसी निकल के आई है उसके इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का पूरा डिटेल्ड सिलेबस बताऊंगा। तो आप सभी इस पूरे वीडियो को ध्यान से देखें और अपने सिलेबस को चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लें या नोट, नोट कर लें, या मैं पीडीएफ भी अपलोड कर दूंगा। तो डियर स्टूडेंट, आप सभी पूरे वीडियो को ध्यान से देखें। पूरे ल-, लखनऊ मेट्रो के टेक्निकल में इलेक्ट्रिकल के सिलेबस में कहाँ कहाँ से पूछा जाएगा, क्या किस किस टॉ-, कौन कौन से टॉपिक से कितना कितने क्वेश्चन आएंगे ये भी बताऊंगा। और, अ, अ, डियर स्टूडेंट, आप सभी इस वीडियो के पूरे, पूरा वीडियो ध्यान से देखेंगे तभी आपको पूरा सिलेबस अच्छे से समझ में आएगा। चलो डियर स्टूडेंट, हम स्टार्ट करते हैं अपना पहला टॉपिक। अ, डियर स्टूडेंट, आपका basic electrical engineering and electrical measurement से जो टॉपिक रहेंगे वो आप यहाँ से देख सकते हैं। Concept of currents, voltage, resistance, power, energy, their units and Ohm's law. तो डियर स्टूडेंट, इन सब में सबसे इंपॉर्टेंट जब आपका होगा ओम्स लॉ होगा और किरचॉफ लॉ होगा। ये दोनों पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट होंगे, इनकी तो यूनिट से ही काम चल जाएगा, चल जाएगा। तो आप सभी, अ, ओम्स लॉ और किरचॉफ्स लॉ देख लें। ओम्स लॉ से क्वेश्चन बन जाता है लीनियर है कि नहीं है, किरचॉफ्स लॉ से के बी एल, के सी एल कौन से बेस, कौन से लॉ पे बेस है, चार्ज पे है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे है। तो कृपया आप दोनों यहाँ से ये दोनों लॉ अच्छे से देख लें। उसके बाद छोटे-छोटे डियर स्टूडेंट यहाँ पे प्रॉब्लम्स होंगे नेटवर्क सॉल्व करने के, उसको ध्यान से देखेंगे। So, uh, solution of simple network problem, network theorem and their application, electromagnetism. तो डियर स्टूडेंट, नेटवर्क थ्योरम रहेगा, उसके एप्लीकेशंस रहेंगे। यहाँ पे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे आपका कौन सा थ्योरम कहाँ पे यूज होता है, सुपर पोजिशन कहाँ यूज होता है, नॉर्टन कहाँ, थेवेनिन कहाँ होता है, और मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम कहाँ होता है, ये होगा। और इसके बेस पे छोटे-छोटे न्यूमेरिकल होंगे, बहुत बड़े नहीं होंगे, जो आप सभी आसानी से कर पाएंगे। और मैं उसके भी वीडियो अपलोड करूँगा, तो आप सभी इसको बहुत ध्यान से देखें, तभी आपको समझ में आएगा कि आपको बेसिक कहाँ से कहाँ तक टच करना है और क्या टच नहीं करना है। सिलेबस के रिगार्डिंग मेट्रो अच्छे से, मेट्रो हमेशा अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पुटअप करता है, तो इसलिए आप सभी पूरा सिलेबस अच्छे से कंसीडर कर पाएंगे, तभी आप क्वेश्चन अटैम्प्ट भी कर पाएंगे और सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पढ़ भी पाएंगे। उसके बाद आपका ये इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि ब्रिज होगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो ब्रिज, ब्रिज सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा आपका। उसके बाद आपका ब्रिज के बाद में ये मेगर, इससे भी क्वेश्चन बन जाते हैं आपके ठीक ठाक। वैसे तो टॉपिक सभी इंपॉर्टेंट हैं, बट क्वेश्चन कहाँ से बन सकते हैं इसका हम अनुमान लगाएंगे। तो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो बन सकते हैं यहाँ से बन सकते हैं। उसके बाद में इंस्ट्रूमेंट से बनते हैं आपके, जैसे जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मूविंग कॉयल हो गया, आयरन हो गया, वोल्ट मीटर हो गया, रेंज का एक्सटेंशन हो गया, ये तो बहुत बहुत अच्छी टॉपिक होती है, तो यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद में average value, R M S value, ये सब हम अक्सर पूछता ही रहता है कि इस, अ, कौन सी एवरेज वैल्यू होगी, किसमें आर एम एस वैल्यू होगी। तो ये बेसिक का बस इतना ही है, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अच्छे से। तो बेसिक के लिए हम बस इतना ही कंसीडर करेंगे, बेसिक में और कहीं से कुछ नहीं पूछता, बेसिक में इतनी ही चीज़ें आती हैं, तो अब इतना ध्यान रखें आप लोग। और, अ, मेजरमेंट का भी इसी में कंसीडर कर दिया गया है। आगे बढ़ेंगे डियर स्टूडेंट हम सब, तो यहाँ से देखेंगे आप इलेक्ट्रिकल मशीन। इलेक्ट्रिकल मशीन में डीसी वाले पोर्शन से डियर स्टूडेंट बस इतनी सी बात इसमें बताई गई है कि आप सभी अच्छे से देख लें इसको। यहाँ से देखें डियर स्टूडेंट, यहाँ से पूरा जो है ये पूरा पार्ट क्या होगा आपका डीसी मशीन का होगा। ये पूरा पार्ट यहाँ से देखेंगे, मैं दिखा रहा हूँ डियर स्टूडेंट आप सभी को। यहाँ से एक सेकंड रुकिए, हम्म, यहाँ से पूरा देखेंगे आप सब तो ये पूरा पार्ट आपका क्या होगा, डीसी मशीन का होगा, जिसमें बेसिक प्रिंसिपल हो गया आपका मोटर का, जनरेटर का, यानी डीसी मशीन से आपके टॉपिक रहेंगे, स्पीड कंट्रोल से रहेंगे, डीसी मोटर लॉसेस से रहेंगे, यानी एफिशिएंसी से रहेंगे। तो आप सबका इस ये बहुत बड़ी टॉपिक नहीं है, तो इसको आप पूरा पूरा कवर करेंगे डियर स्टूडेंट, इसमें कोई भी लापरवाही आप नहीं करेंगे, पूरा कवर करेंगे और खासकर स्पीड कंट्रोल आप अच्छे से देख के जाएंगे। उसके बाद आगे बढ़ेंगे हम डियर स्टूडेंट, तो यहाँ पे single phase and three phase transformer है। तो डियर स्टूडेंट ये भी एक अच्छा टॉपिक होता है जो सभी स्टूडेंटों का फेवरेट टॉपिक रहता है। तो अब इसमें हम देखेंगे क्या क्या करना है डियर स्टूडेंट। इसमें सबसे पहले तो आप किस प्रिंसिपल पे काम करता है, किसमें क्या कांस्टेंट होता है, क्या कांस्टेंट नहीं होता है, open circuit test, test, short circuit test, efficiency, ये सब पूरा टोटल फाइंड करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक इसमें डियर स्टूडेंट यही होता है, open circuit and short circuit. इससे क्वेश्चन आपके बनते ही बनते हैं, यहाँ से देखेंगे आप, इससे क्वेश्चन आपके बनते ही बनते हैं। उसके बाद आपका होता है ऑटो ट्रांसफार्मर। ऑटो ट्रांसफार्मर से डियर स्टूडेंट भी क्वेश्चन बनते हैं, यहाँ से आप देखेंगे तो ऑटो ट्रांसफार्मर से भी क्वेश्चन बनते ही हैं एटलीस्ट। तो ये हो गए। उसके बाद सिंक्रोनस मशीन हो गई, मशीन की आपकी सिंक्रोनस मशीन हो गई। सिंक्रोनस मशीन के बाद में आप चलोगे आगे चलोगे तो generating of three phase E M F, armature reaction, voltage regulation से भी क्वेश्चन बनते हैं। पैरेलल ऑपरेशन हो गया, टू फेज अल्टरनेटर हो गया, सिंक्रोनाइजिंग पावर हो गया। तो ये सारा पूरा सिलेबस आप अच्छे से कवर करेंगे। अब उसके बाद इसी में ही सिंगल आप देखेंगे सिंगल फेज इंडक्शन मोटर वाली एक टॉपिक है। इससे जो फ्रिक्शनल हार्स पावर मोटर है डियर स्टूडेंट, इससे आपके क्वेश्चन बनने ही बनने हैं। और एटलीस्ट मुझे लगता है हिस्टेरिसिस, रिलक्टेंस और जो है यूनिवर्सल, इन्हीं सबसे क्वेश्चन बनते हैं। तो ये बहुत अच्छा टॉपिक होता है क्वेश्चन गेन मार्क अटेम्प्ट करने के लिए, क्वेश्चन मार्क गेन करने के लिए। तो कृपया इस टॉपिक को भी अच्छे से क्लियर करके जाएं। इससे तो आपके एटलीस्ट तीन से चार क्वेश्चन आपको देखने को मिल ही जाएंगे एग्जाम में। उसके बाद आप बढ़ोगे पावर सिस्टम में। पावर सिस्टम में आपका different type of station, power station हो गया, जैसे आपका thermal power plant, nuclear power plant, hydro power plant, gas turbine power plant, diesel power plant, इससे क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद डियर स्टूडेंट मैं आप सबको बहुत अच्छे से बता दूं कि ये चीज़ जो आपकी देख रहे हैं, ये, ये वाली चीज़, एक सेकंड डियर स्टूडेंट, यहाँ से इस सर्किल के इधर जितना भी देख रहे हैं आप, लोड फैक्टर, यहाँ से देखिए load factor, diversity factor, demand factor, ये फैक्टर से तो आपको एटलीस्ट एक क्वेश्चन तो मिलना ही मिलना है। इसमें एक चीज़ नहीं दिया गया है, जो है क्रेस्ट फैक्टर, उसके बाद कैपेसिटी फैक्टर, ये सब मैं आपको एक वीडियो में अपलोड कर दूंगा सारे फैक्टर को, तो आप सभी वहाँ से जा करके पूरा वीडियो अच्छे से देख सकेंगे।
उसके बाद डियर स्टूडेंट आप आगे और बढ़ोगे तो देखोगे इसमें से थोड़ा सा cost of generation and interconnection of power system, ये भी टॉपिक नए रिसेंट ट्रेंड में चल रही है, तो इससे भी आपके क्वेश्चन बनने की संभावना रहते हैं। उसके बाद पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट कि कैसे कैसे पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, तो यहाँ से ये भी देख सकते हैं आप सब कैसे कैसे पावर फैक्टर इंप्रूव कर सकते हैं। उसके बाद आपकी डियर स्टूडेंट टॉपिक आती है कि आगे आप चलोगे तो power factor improvement various type of tariff, ये डियर स्टूडेंट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होती है आपकी, लगभग हर एग्जाम में पूछी ही जाती है। तो इस टैरिफ का भी मैं एक वीडियो बना दूंगा, कौन से क्या है, मतलब कैसे कैसे कौन सी टैरिफ कहाँ होती है, पावर फैक्टर टैरिफ कहाँ यूज होती है, उसके बाद में सब मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद आता है टाइप्स ऑफ फॉल्ट। तो डियर स्टूडेंट आप सभी के एग्जाम में टाइप्स ऑफ फॉल्ट्स के क्वेश्चन आते ही आते हैं, जैसे कि कौन सा फॉल्ट सिंगल फेज है, कौन सा फॉल्ट लाइन टू ग्राउंड सबसे ज़्यादा होता है, कौन सा फॉल्ट सबसे कम होता है, और किस फॉल्ट पे कौन सी चीज़ सीरीज़ में होती है, पैरेलल में होती है, तो यहाँ पे इसको भी हम कंसीडर करते हुए चलेंगे। उसके बाद डियर स्टूडेंट आप और आगे बढ़ेंगे तो थोड़ा देखेंगे कि H R C fuse protection, यहाँ से circuit circuit breaker, dear student circuit breaker से भी आपके क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। लाइटिंग अरेस्टर हो गया, अब वेरियस ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। उसके बाद आपका एक टॉपिक इसमें सबसे फेवरेट रहता है, रहेगा मेरा, जो मैं बताऊंगा आप सबको आगे, उसको आप लोग अपनी तरफ से भी पढ़ लेना, मैं भी बता रहा हूँ। मेरा सबसे फेवरेट टॉपिक रहेगा, एक सेकेंड डियर स्टूडेंट, तो आप सब यहाँ से देखेंगे कि कैसे मेरा फेवरेट टॉपिक रहेगा, वो रहेगा आपका बुखोल्ज रिले। इससे भी एक नया क्वेश्चन बनी जाते हैं, इससे भी एक नया क्वेश्चन बनी जाते हैं जो आप सब यहाँ देखेंगे। ये रहा बुखोल्ज रिले, एक सेकेंड डियर स्टूडेंट, ये टॉपिक रही बुखोल्ज रिले। तो बुखोल्ज रिले आप सब देखेंगे, ये बुखोल्ज रिले, इसको भी पूरा कंसीडर करके जाएंगे। लाइटिंग अरेस्टर भी आप कंसीडर करके जाएंगे ही जाएंगे, क्योंकि लाइटिंग अरेस्टर आपका रिसेंट ट्रेंड है, तो इससे भी क्वेश्चन आते हैं। अब आपकी सबसे छोटी टॉपिक आ जाती है जो आप सभी को करके जाना ही जाना है, मैं इसके छोटी छोटी वीडियो बना दूंगा। इल्यूमिनेशन, डियर स्टूडेंट, इल्यूमिनेशन से आपको उसके यूनिट देखने को मिल सकते हैं कि जैसे लक्स का मात्रक क्या है, एम एच सी पी क्या होती है, एम एस सी पी क्या होती है। हीटिंग से देखने के क्वेश्चन मिल सकते हैं, हीटिंग से। उसके बाद इससे तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे वेल्डिंग से, और यहाँ से कुछ हो सकता है कि क्वेश्चन पुटअप कर दिया जाए, बाकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता। बस आपके यही वेल्डिंग और हीटिंग, इल्यूमिनेशन, ये तीन चार टॉपिक आपके हैं जिनसे आप क्वेश्चन अच्छे से पुटअप किए जाते हैं और हर एग्जाम में पूछे ही पूछे जाते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने बताया था टैरिफ का हो गया, टैरिफ पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन हो गए, तो ये सब आते ही आते हैं आपके एग्जाम में, तो आप सब कृपया इसको अच्छे से कंसीडर करके जाएँ। आगे बढ़ेंगे बेसिक electrical engineering. देखिए यहाँ पे आपको बेसिक electrical engineering और मेजरमेंट दिया गया था साथ में, लेकिन आपको यहाँ पे बी डबल ई दिया गया। अब बी डबल ई में आपको क्या क्या कंसिडर करके जाना है, यह चीज़ आप अच्छे से देखोगे।
D C and A C fundamental, A C circuit, battery, electromagnetic induction, जहाँ पे फार्मूले होते हैं L equal to N square by S, ये सब फार्मूले आते हैं, वो वाली चीज़ यहाँ से आप कंसिडर करके जाओगे। उसके बाद आप देखोगे आपको including constant voltage source and current source, इससे क्वेश्चन आपके बनते बनते हैं कि कौन सा सोर्स क्या अप्लाई करेंगे, क्या इन किसकी वैल्यू, आर की वैल्यू इनफाइनाइट होती है, किसकी इनफाइनाइट नहीं होती, तो ये भी आप अच्छे से कंसिडर करके ही जाएंगे। दोस्तों हम आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा, उसके बाद देखेंगे एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स में क्या आता है। एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सब जानते ही हैं क्या क्या पूछ सकता है। बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स होती है, तो इसमें understanding conductor, semiconductor, insulator, extrinsic semiconductor and intrinsic semiconductor, P N junction, need of rectifier, electro electronics, ये सब चीज़ें आपकी पूछी जाएंगी। तो इसका भी सिलेबस बहुत बड़ा नहीं है, तो आप सब पूरा सिलेबस कवर करेंगे। और इसमें सबसे फेवरेट टॉपिक रहेगा L C D, L E D, ये दोनों चीज़ रिसेंट ट्रेंड की हैं, बाकी इनसे तो क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। टनल डायोड हो गए, उसके बाद में आपके रेक्टिफायर्स हो गए, रेक्टिफायर सेमी कंडक्टर से बनते ही बनते हैं एक आध क्वेश्चन, तो आप इस सबको कवर करके जाएंगे। आगे बढ़ेंगे डियर स्टूडेंट, कंट्रोल सिस्टम, ये थोड़ा लार्ज टॉपिक है, तो आप सभी कंट्रोल सिस्टम मशीन में भी इसके कुछ टॉपिक पढ़ चुके होंगे। जैसे आप सब देखेंगे transfer function analysis, A C and D C servo motor, ये टॉपिक आप सब मशीन में पढ़ चुके हैं, तो ये चीज़ें आपकी यहाँ पे काम आ जाएंगी। सर्वो मोटर्स हो गए, स्टेपर मोटर हो गए, पोजीशन कंट्रोल हो गए। स्टेपर मोटर से एक क्वेश्चन जरूर बनेगा लगभग आपका, जो वो, अ, अल्फा की वैल्यू ज्ञात कराता है, N S N S into N N S minus N R upon N S into N N R into three sixty वाला, ये क्वेश्चन इससे बन सकता है, जो स्टेप, स्टेप एंगल निकलवाता है। आगे बढ़ेंगे डियर स्टूडेंट, तो देखेंगे कंट्रोल सिस्टम में सारी चीज़ें, ब्लॉक डायग्राम हो गई, ये ब्लॉक डायग्राम हो गया, तो ये सब आप यहाँ से कंसीडर करके जाएंगे। चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट अच्छे से ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जिससे आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद आपका आएगा इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट एंड मटेरियल, जो इस आप, अ, पढ़ते हैं सेकेंड ईयर में, डिप्लोमा के फर्स्ट ईयर में भी था जब हम लोग पढ़ते थे। तो यहाँ से आप देखेंगे कंडक्टिंग, सेमी कंडक्टिंग, इंसुलेटिंग, इससे एक क्वेश्चन आपके बनने हैं तीनों में से, चाहे जैसे भी दे करके बनने हैं। उसके बाद आपके बनते हैं resistor, factor affecting their temperature alloy, उसके बाद में आपके पीवीसी, रबर, बैकेलाइट, इन सबसे बनते हैं। मैग्नेटिक मटेरियल, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट आपके आते हैं। अभी तक आपका वहाँ पे था मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट भी आ जाए। Induction testing measurement instrument, resistance, inductance, capacitance, ammeter, voltmeter, multimeter, energy meter. तो मेरा सबसे फेवरेट टॉपिक रहेगा एनर्जी मीटर। इसमें एनर्जी मीटर और फ्रीक्वेंसी, ये फेज डिफरेंस मेजरमेंट जो सी आर ओ से करते हैं, तो ये टॉपिक आप सब पढ़ के जाएंगे। प्रिंसिपल ऑफ इंस्ट्रूमेंटेशन, ये थोड़ा नया टॉपिक होगा इलेक्ट्रिकल वालों के लिए। बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स हो गया, इंस्ट्रूमेंट सिस्टम हो गया, परफॉर्मेंस करेक्टरिस्टिक, ऑसिलेटर, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा भाई। ये सब क्वेश्चन आते ही आते हैं आपके। लोडिंग इफेक्ट हो गया, लोडिंग इफेक्ट आप सब करके जाओगे, लोडिंग इफेक्ट आप सब करके जाओगे, लोडिंग इफेक्ट ये देखो, स्टैटिक डायनेमिक रिस्पॉन्स भी करके जाओगे। उसके बाद में सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी से भी क्वेश्चन आते हैं, फार्मूला बनते हैं इससे, तो ये सब करके आप अच्छे से जाओगे। फंडामेंटल ऑफ डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का सिलेबस बहुत छोटा है, तो इससे आप लोग करके जाना। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स को कंसीडर करेंगे क्या क्या है। डियर स्टूडेंट, हम थोड़ा सा आगे बढ़ के डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स को कंसीडर करते हैं। यहाँ देखते हैं concept of digital electronics, number system, gates. तो मेरा सबसे जो फेवरेट टॉपिक रहेगा डियर स्टूडेंट वो रहेगा गेट्स।
Flip flop, flip flop, register, shift registers, counter, ये सब क्वेश्चन आपके पूछे ही जाते हैं, तो आप सब इस पर पूरा फोकस करके जाएं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आगे शेयर करें। पूरा पूरा सिलेबस मैंने आपको डिस्कस कर दिया है। और आगे की आप इसमें जो G K G S reasoning math वाले पोर्शन है उसको भी मैं जल्दी ही अपडेट कर दूंगा। और आप इसको पूरा अच्छे से चाहें तो एक एक करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैंने टाइम भी दे दिया आप सबको। डियर स्टूडेंट, धन्यवाद आप सभी का। पूरा सिलेबस आप अच्छे से कंसिडर करके जाएँ। Thank you.